दोस्तों, हम सभी लोगों ने अपनी लाइफ में ट्रेन में काफ़ी सफ़र किया है, लेकिन क्या आप लोगों ने कभी ऐसा रेलवे ट्रैक देखा है जिसमें दो नहीं बल्कि तीन रेलवे लाइन हो? हम बात कर रहे हैं हमारे पड़ोसी देश बांग्लादेश के बारे में, जहां पर हर रेलवे ट्रैक में दो नहीं बल्कि तीन रेलवे लाइन होती है। इस तरह के रेलवे ट्रैक्स को Dual Guage track कहा जाता है। तो इस video में हम आप सभी को बताएंगे कि आखिर बांग्लादेश में ऐसे रेलवे ट्रैक्स बिछाने के पीछे की प्रमुख वजह क्या रही, जबकि बांग्लादेश का रेलवे नेटवर्क भारत के मुकाबले काफ़ी छोटा है। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में बना हुआ बेल आइकन भी ज़रूर दबा दें। बांग्लादेश में टोटल रेलवे नेटवर्क की लंबाई दो हज़ार आठ सौ पिचासी किलोमीटर की है, जिसमें से एक हज़ार आठ सौ अड़तीस किलोमीटर मीटर गेज ट्रैक है, छः सौ बयासी किलोमीटर का ब्रॉड गेज ट्रैक है, वहीं तीन सौ पैंसठ किलोमीटर का double line broad gauge track है। मीटर गेज ट्रेन की यात्रा में ब्रॉड गेज के मुकाबले काफ़ी अधिक समय लगता है और इतना लंबा मीटर गेज ट्रैक बदलना बांग्लादेश के लिए बिल्कुल आसान नहीं है, क्योंकि ट्रैक बदलने के साथ ही उन्हें अपने ट्रेन के लोकोमोटिव्स और सभी तरह के डिब्बे बदलने पड़ेंगे और बांग्लादेश यह भी नहीं चाहता कि उनका रेलवे नेटवर्क इतने समय के लिए बंद हो। इस वजह से बांग्लादेश ने Dual Guage railway track बनाया। तो आ, अब हम आपको बताते हैं कि आखिर Dual Guage railway track होता क्या है। Dual Guage railway track ऐसे ट्रैक होते हैं जिन पर मीटर गेज और ब्रॉड गेज की ट्रेनों को एक ही ट्रैक पर चलाया जा सकता है। Dual Guage railway track में तीन गेज होते हैं, दो मेन गेज वाले ट्रैक होते हैं और तीसरा ट्रैक कॉमन होता है, जो दोनों अलग-अलग गेज वाली ट्रेनों को चलाने के काम आता है। कई देशों में इसके अलावा चार लाइन का रेलवे गेज भी इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें दो इनर गेज और दो आउटर गेज का प्रयोग अलग-अलग गेज की ट्रेनों को चलाने के लिए किया जाता है। Dual Guage railway track पर प्लेटफॉर्म की ऊंचाई काफ़ी कम होती है, क्योंकि इन ट्रैक पर दोनों ही गेज की ट्रेनों का संचालन किया जाता है। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं आज का ये वीडियो आप सभी को अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं ऐसे ही किसी नेक्स्ट video में। गुड बाय, जय हिंद।